नमस्कार दोस्तों तो आएए आज हम लोग जो हैंージबने अच् momento को साल्व करेंगे और कल से पढ़ेंगे हम लोग चक्रविर्धी ब्याज कल से C.I. पढ़ा जाएगा चक्रविर्धी ब्याज चक्रविर्दी व्याज के पर्वार्वलों को हम लोग पढ़ेंगे, और उसके बाद हम नुमेरिकल साल्व करेंगे, फिर चक्रविर्दी व्याज और सधान व्याज तो हमनों से मिला कर साल्व किया जाएगा, ठीक है, आईए, हम लोग जो है, सुरू करते हैं, नुमेरिकल, तो देखी दिख रहा है आपके इसकीन पे कोई धन रास है चार वर्सों में ये थुपणा मिश्पिंटिक हो गया है चार वर्सों में 750 रुपया तथा 7 वर्सों में ये फांट मिसिंग है 7 वर्सों में 900 रुपया हो जाती है साधारन ब्याज की दर क्या होगा कह रहा है कि चार वर्सों में 750 रुपया और साथ वर्सों में 900 रुपया हो जाता है ठीक है तो साधारन ब्याज की दर क्या होगा तो चार वर्सों में तो 750 हो रहा है ठीक है और चार वर्सों में इसका मतलम यह है कि यहां पर दर अगर आ रहा है दर कितना है आ रहा है तो जो तीन वर्स का जो ब्याज है ठीक है चार वर्स में साथ सो पचास रुपया है तो तीन वर्स साथ वर्स में यह हो रहा है नो सो रुपया तो तीन वर्स का ही तो अंतर है तो तीन वर्स का जो ब्या वह 750 और 900 का अंतर कितना देड़ सो तो देड़ सो ब्याज हुआ तीन वर्स का ब्याज है वह मुल्धन पी है तीन वर्स है और आर नहीं पता है ठीक है तो अपान हंडेड बरावर हम लिख दें 150 ठीक है इसका मतलम यह है कि पी इंटू आर बाई हंडेड के अस्थान पर हम लि पचास बटा तीन तो यह कितना आजाएगा पचास क्लियर है यह तो पचास आगया पी इंटू आर बाई हंडेड अब हमें पता है कि जो चार वर्स का मिस्रिधन है ए वो तो 750 है ना पी प्लस पी इंटू आर इंटू टी के जगह पर फोर अपान हंडेड अब यहां पर पी और यह 50 गुड़े 4 तो यह हो जाएगा पी बराबर 750 माइनस यह 50 के 200 और 200 अगर घटेगा इसमें से तो 550 तो मुल्धन कितना आगया 550 अब जब मुल्धन में पता हो गया कि 550 है तो दर निकालना है तो इसी में रख दें तो आर बराबर हो जाएगा यहां से आर बराबर हो ज सनगेति दूझा बराबर यहां से एक वॉसपी से तो अब यहां से वॉसआ कोण अपर जब मुल्धन कंद मुल्धन रख दो करलेंगे तो दर दिए हो गया चलिए अगला देखिए राजेंदर ने 9,680 रुपया तीन वर्सों के लिए बारह प्रतिसत वारसिक ब्याज दर पर लगाया फिर उसने 7206 रुपया एक निशित दर पर साधे चार वर्सों के लिए लगाया वह पाता है कि दोनुं इस्तितियों में साधारण व्याज की रासी समान है तो निशित दर क्या है दर पूचा जा रहा है कि क्या है जवकि वह तीन वर्सों के बाद 9,680 रुपया राजिंदर 9,680 रुपया तीन वर्सों के लिए 12 परशत पर लगाया तो 12 परतिसत पर जो इसका ब्याज मिला 9,680 कितने वर्स का? तीन वर्स का ठीक है? इतना ब्याज मिला यही ब्याज इतने का बराबर है 760 गुडे दर नहीं पता है साड़े चार यानि 9 बटा 2 बटा 100 100 से 100 तो पर जाएगा ठीक है? अब यहाँ पर हम देखेंगे कि यह 9680 है तो आर बराबर हो जाएगा आर बराबर यह 12 गुडे 9,680 गुडे तीन गुडे दो और पूरे का बटा 7260 गुडे 9 ठीक है? तो सालब कर लिजे जल्दी से निकालिए आर का मान आर का मान निकालिए हो गया? आएगा आपका दस से दो बटा तीन परसाद ठीक है? चलिए आगे देखा जा कोई धन रासी तीन सही एक बटा दो वर्सों में 950 रुपया तथा 6 सही एक बटा चार वर्सों में 1148 रुपया हो जाती है तो वह धन रासी क्या है? फिर वही कर रहा है कि साड़े तीन वर्सों में 950 हो जाता है और 6 सही एक बटा चार वर्सों में 1148 रुपया हो जाती है तो वह धन रासी पूछा जा रहा है कि क्या होगा? धन रासी कितना होगा? तो चलिए देखा जाए हमें पता है कि एवन 950 ठीक है? तो 950 हो जाता है 950 कितने वर्सों में? साड़े तीन वर्सों में ठीक है? तो 950 हो गया साड़े तीन 3,6,1,7 वर्सों में अच्छा ये 6,4,24,1,5 वर्सों में चार वर्सों में तो पचीस वर्सों में ये हो जाता है 1148 ठीक है? तो अब समय का अंतर कितना है तो समय ये साड़े साथ वर्स है साड़े तीन वर्स है और ये जो है छो सही एक बटा चार सवा छो वर्स है तो हम घटा दें वर्स की संख्या निकालने तो कितना हो जाएगा तो वर्सों का जो अंतर होगा साढ़े तीन और धाई ठीक है साढ़े तीन में धाई जोड़ देंगे च्वा हो जाएगा और एक बटा चार जोड़ दे तो पहने तीन हो जाएगा क्यों? तो दो दसमलो साथ पांच या हम इसी को लिखें दो सही तीन बटा चार यानि 4 दुना के 15 बटा रवर्श ठीक है इसको 15 बटा 4 वर्श हम निख सकते हो 11 बटा 4 वर्श में कितना अंतर हो जा रहा है तो 1148 और 950 का अंतर कर दें 1448 यह 950 है इसका अंतर कर दें तो यह 8-14 मिनीशे 5 जाएगा 9 और यहां पर भचेगा 10 मिसें हो जाएगा एक 199 रुपया हुआ तो 199 रुपया जो ब्याज हो रहा है ठीक है ये ब्याज P into R into T T के जगा पर ये 11 बटा 4 अपान 100 ये हो गया इसका मतलम ये है कि P into R upon 100 बराबर हो जाएगा कितना तो 192 और गुडे 4 बटा 11 तो 11 हे कम 11 88, 88 18 चोक 72 यानि P into R upon 100 के जगा पर बहत्तर रखेंगे ये 3.5 वर्स में जो मिस्धन दिया गया है 950 तो ये हम लिखेंगे P plus P into R upon 100 और गुडे 7 बटा दो तो P into R upon 100 के जगा पर 72 रख दें तो ये हो गया 72 72 गुडे 7 बटा दो तो ये कट जाएगा 36 तो ये P plus 950 इसका मतलम ये है कि 950 में से P बराबर हो जाएगा 950 माइनस अब ये 7 का गुड़ा कर दें 7 6 के 42 और 7 तिलिके 24 25 तो 252 घटा दें तो 10 में से 2 जाएगा तो 8 हो जाएगा और यहाँ पर बचेगा कितना 4, 4 में से 5 जाएगा नहीं तो 14 में से 5 जाएगा तो 9 हो जाएगा यहाँ पर बचेगा 8 8 में से 2 जाएगा तो 6, यानि कितना आ गया 698 तो मुलधन रा से कितना आ गया 698 रुपया है ठीक है साल कर लिजी हो गया चली आगे देखा जा कोई धन्रासी 4 सी एक बटा 2 वर्सों में 163 रुपया हो जाती है सधारण व्याज की वार्षिक दर क्या है ठीक है अब 163 रुपया हो जाता है कितने वर्सों में तो 4 सी एक बटा 2 वर्सों में 163 रुपया हो जाता है तो वह सधारण व्याज की वार्षिक दर क्या होगा वार्षिक दर पूछ रहा है यह अधूरा प्रस्न लिखा हुआ है मिसधन दे रहा है कि 163 मिसधन दिया है मुल्धन नहीं पता है और समय दिया है ठीक है तो जब हम ऐसे लिख कर लगाएंगे A बराबर P तो P प्लस P इंटू R नहीं पता है P भी नहीं पता है और T पता है कि 9 बटा 2 अपान 100 तो हमको 2 अग्यात रासी हो गया इसमें एक चीज़ और दिन अच्छे यह था तो नहीं दिया है तो इसको हटा देते है अगला नमर देखेंगे कोई धन रासी 4 वर्सों में 5 गुना हो जाती है तो कितने वर्सों में 7 गुना हो जाएगा तो N-1 ठीक है तो N1-1 अपान N2-1 बराबर हम दिखेंगे T1 अपान T2 तो कह रहा है 4 वर्सों में तो 4 वर्सों में यह कितना हो जाता है 5 गुना तो 5-1 बराबर यहां 4 वर्सों में यह पोछ रहा है कितने वर्सों में 7 गुना तो 7-1 तो यहां पर T2 तो अब यहां पर हो जाएगा 4 बटा 6 बराबर 4 बटा T2 तो T2 बराबर हो जाएगा 6 वर्स टीटू बराबर कितना हो जाएगा छे वर्स ठीक है छे वर्स में वो साथ गुना हो जाएगा लगा लिजी अगला नमबर लिखिए किसी मुल्धन का साधारण ब्याज मुल्धन का 25 बटा 36 भाग है किसी मुल्धन का साधारण ब्याज मुल्धन का 25 बटा 36 भाग है यदि वार्सिक ब्याज दर तथा समय समान हो वारसिक ब्याज दर तथा समय समान हो तो वह वारसिक दर क्या होगा वह वारसिक दर क्या होगा तो देखिए आर और टी तो बराबर है तो i के अस्थान पर आप लिखते हैं P into R into T T भी आर लिखते हैं अपान 100 तो यहां से जब यह P निकालेंगे तो P बराबर जो होगा अब यह I यहाँ पे हो गया तो R इसपार R इसपार बराबर हो जाएगा 100 I यह 100 इंटू I अपान यह P तो R बराबर हो जाएगा 100 का वर्गमुल 10 और अंडर रोड I अपान P तो अब I और P दिया होगा तो हम यह लगाएंगे चुकि कोहरा आए कि 25 बटा 36 वा भाग है तो इसी को हम बता चुके हैं पीछी आप वीडियो देखेंगे तो उसमें बता है कि M अपान N कब जब M अपान N वा भाग होता है P का तब तो यहाँ पर 10 और अंडर रोड M अपान N तो 25 बटा 3 को 8 सही 1 बटा 3 प्रतिसत हम लिख सकते हैं यानि 8 सही 1 बटा 3 प्रतिसत तो लिख लिजे जल्दी से हो गया चलिए आगे देखिए अगला नमर देखिए कोई धनरासी साड़े 4 प्रतिसत वारसिक दर से 5 गुना हो जाती है तो किस दर से वह 3 गुना हो जाएगी तो इसका मतलम यह है कि T1 बराबर T2 दिया है ठीक है तो N1-1 अपान N2-1 बराबर R1 अपान R2 से N1 कितना है 5 गुना तो 5-1 N2 कितना 3 गुना तो 3-1 ठीक है और R1 नो बटा 2 R2 पूछा है तो R2 यहां ग्याद करना है तो R2 बराबर हो जाएगा यह तो 4 हो जाएगा ना तो 4 नीच चला जाएगा और यह 2 दो उपर चला जाएगा 2 गुडे 9 बटा 2 और यह 4 नीच आ जाएगा गुडे 4 2 से 2 कर जाएगा तो 9 बटा 4 प्रतिसर यानि 2 सही 1 बटा 4 प्रतिसर तो 2 सही 1 बटा 4 प्रतिसर कौनसा है चौथा अप्शन है लगा लिजे जल्दी से लिख लिजे कोई धन रासी 4.5 प्रतिसर वार्षिक दर से वार्षिक दर से 5 गुणा हो जाती है तो किस दर से वह 3 गुणा हो जाएगा हो गया चलिए अगला नमबर देखा जाए किसी मुल्धन का सधारण ब्याज मुल्धन का 81 प्रतिसर है यदि वार्षिक दर तथा समय का संख्यात्मक मान समान हो तो समय क्या होगा जब R और T बराबर हो और I जो है P का M अपान N गुना हो तो हम बता चुके हैं कि R बराबर T बराबर होता है 10 अंडर रूड M अपान N तो इसी में हम रख दें 10 और अंडर रूड 81 प्रसद का मतलम 81 बटा 100 तो ये 10 गुड़े 81 का वर्गमूल 900 का वर्गमूल 10 10 से 10 क्या हो जागा? कड़ जाएगा तो R बराबर हो गया 9 R बराबर क्या हो गया? 9 तो या तो 9 वर्ष कहें या तो 9 प्रसदर कहें बाते कहीं है तो कौन सा सही है इसमें? C लगा लिजी हो गया? चलिए अगला देखा जाएगा कोई रासी 7 वर्षों में 5 गुना 5 गुना हो जाती है वह कितने वर्षों में 13 गुनी हो जाएगे तो 7 वर्षों में 5 गुना तो 5-1, 13 गुना 13-1, 7 वर्षों में तो 7 upon 3, T2 तो T2 बराबर हो जाएगा 5 मसे एग जाएगा 4 तो 7 गुडे, यहाँ पर 12 7 गुडे, 12 और यह चार नीची आजाएगा तो चार तीम बार साथ लिके एक कईस इसका मतलम कितना एक कईस कि अधार कि साथ वर्सों में पांच गुना हो जाता है तो पांच माइनस एक चार हो जाएगा यह तेरा गुना कितने वर्सों में तो तेरा मैनस एक बार हो जाएगा तो हम यह चार तीम बार तीन सते एक कईस टीटू बराबर एक कईस वर्स इसमें कोई नहीं दिया है तो हम लगा देंगे इनमें से कोई नहीं हो गया अगला है 265 रुपे की धन्रासी एक निशित दर पर 4 वर्सों में 398 रुपया हो जाता है यदि दर 2 से एक बटा 5 प्रसत अधिक हो तो वह धन्रासी कितने रुपया हो जाएगा चार वर्सों में इतना हो जाता है 298 रुपया हो जाता है तो 298 तो रहेगा ही रहेगा ठीक है चार वर्सों में अगर दर को बढ़ा दिया जाता तो 265 गुड़े ये 5 लग 10 गी 11 बटा 5 बढ़ाना है और अधिक करना है और गुड़े चार पूरे कबटा 100 ठीक है तो इतना हम जोड़ दे बसा जाएगा जल्दी से कल्कुलेशन करिए ये हो जाएगा बांग से काट दीजिए 298 प्लस पांच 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 गुड़े 11 गुड़े 4 और पूरे कबटा 100 ठीक है तो ये 298 प्लस अब ये 11 का गुड़ा कर दें तो एक और दो एक तीन पांदो साथ ठीक है पांदो साथ और ये 5 तो 571 गुड़े 4 और पूरे कबटा 100 तो अब यहाँ पर हम लिख दें 29 138 प्लस ये दसमलों यहाँ आ जाएगा तो ये हट जाएगा गुड़ा कर दें चार का चार एक कम चार चार तीन बारह चार सत्य आठाइस एक 29 और चार पाचे 20 22 तो दो 29 रुप्या इसमें जोड़ दिया जाए तो ये चार ये दो आठ औ और नौ आठ और नौ सतर आठ नौ सतर साथ फिर दो और तिन पांच एक चार फिर दो और नौ इगार को एक दो एक तीन तो एक तिस सो शार सट दसमलों दो चार जाल कर लिजिए हो गया चलिए आगे देखिए एक धन्डा से साड़े पांच वर्सों में स्वैम की नौ सही एक बटा चार गुना हो जाती है वह कितने वर्सों में स्वैम की तेर सही एक बटा दो गुनी हो जाएगी इसका मतलम यह है कि नौ सही एक बटा चार तो नौ चो के 36 एक 37 बटा चार यहां लिखे 37 बटा चार माइनस वन अपांच ये तेरा दुना के 26 27 27 बटा 2-1 बराबर हम निखेंगे 9 यहां पर कितने वर्सों में तो 11 बटा 2 वर्सों में तो 11 बटा 2 वर्सों में तो यह कितने वर्सों में पूछ रहा है तो यहां T2 कर दें क्यों तो अब यहां से T2 निकालेंगे तीटू बराबर, तो यह 11 बटा 2, और गुड़े यह जाएगा, तो 27 में से 2 जाएगा, तो 25 बटा 2, ठीक है, अब यहाँ पर 37 में से 4 जाएगा, तो 33, तो गुड़े नीचे हो जाएगा 33, और बटे 4, तो 4 उपर हो जाएगा, ठीक है, अब देखिए, 11 तियां 33, दो दुना के 4, तो यह 25 बटा 3, तो 8 तिलिके 24, एक 8 सही 1 बटा 3 वर्स, ठीक है, लगा लिजे जल्दी से, आईए, अगला देखा जाएगा, का जाना है कि 56, रूपिया 3 वर्सों के लिए सधारण ब्याज की निश्चित वार्शिक दर पर अपनी एक साथी को रिण के रूप में देती है, तथा समय की समाप्ती पर 641 रूपिया प्राप्त करती है, यदि उसे 84, 188.50 रूपिया प्राप्त करना हो, तो उसे दर को कितना अधिक कर देना चाहिए, अब समझे, दर को कितना अधिक कर देना चाहिए, तो साढ़े तीन वर्सों में, तो हम यहां देखेंगे, कि यहां पर 641 पा रही है, लेकिन अलका को पाना कितना है, तो कितना अधिक ब्याज मिलना चाहिए, तो हम क्या करेंगे, 8418.50 में से, यह 641 घटा दें, तो यह 0, 5 तो यह रही जाए गए हैं, और 8 में से 1 जाएगा, 7, 11 में से 4 जाएगा, 7, यहां पर बचेगा, 3, 13 में से 4 जाएगा, 9 और 1, 1977 ब्याज अधिक मिलना चाहिए, तो हम यहां पर लिखेंगे, 1977.5 बराबर, अब यह ती तो पता ही है, क्या, 56, 50 और गुड़े, यह वर्स टाइम पता है, कितना, 3 दुना के 6, 7 बटा 2, और 10 नहीं पता है, तो आर और पूरे का बटा 100, ठीक है, तो अब यहां से क्या निकल जाएगा, आर, तो आर हम निकालेंगे, तो आर कितना आएगा, तो आर बराबर हो जाएगा, उन्नाई सो, यह, उन्नाई सो, सब्तहत्तर दस मलो, पाच गुड़े सो, ठीक है, यह एक जिरू, एक जिरू काट दे, तो गुड़े 10 हो जाएगा, और गुड़े 2, और पूरे का बटा हो जाएगा, यह हो जाएगा, पान सो, पैस आठ, और गुड़े 7, अब इसी को कर दो दोदे सिने कली कि निकाली जल्दी से कितना आया है तो दस आएगा है चीक है कि साल्व हो गया है चली अगला देखा जाए ए तथा बी ने क्रमस बहत्तर सो तथा एकासी सो रुपिया सधारण ब्याज पर क्रमस वर्स तीन वर्सों के लिए यह नहीं दिया है यहाँ पर देना चाहिए था ठीक है तो तीन वर्सों मन ये चार वर्स वा तीन वर्सों के लिए उधार दिया जाए समय की समाप्ति पर बी दौरा प्राप्त ब्याज एक ब्याज से 729 रुपिया अधिक है ठीक है दोनों के दौरा प्रदत वार्सिक दरों में क्या अंतर है इसमें यहाँ दिया नहीं है हटा देते हैं चलिए अगला देखा जाए बहार आया है कि 74200 रुपिय की राशी 5 वर्सों में 800 रुपिया हो जाती है दर को कितना कम कर दिया जाए ताकि मिमी सिधान 7545 रुपिया हो जाए इसका मतलम यह है कि 8145 रुपिया हो जा रहा है और उसको हमको करना है 7545 तो घंटा दे ठीक है? तो पचातर सब 10 में से पांच जाएगा पांच, नो में से चार जाएगा पांच क्यों? अभी यहाँ पर बचा कितना? तो 10, 10 में से 5 जाएगा तो 5 यानि 545? कितना? 555 लुप्या कम करना है इसका मतलों राष से कितना है? तो हम 555 बराबर लिखेंगे चोहतर सो गुड़े पांच गुड़े आर बटा सो तो जिरु जिरु काट दिया जाएए तो आर बराबर हो जाएगा 555 बटा पांच गुड़े और ये चोहतर ठीक है अब ये पांच से काट देते हैं तो ये 111 अब भाग दे दें 111 में चोहतर का भाग दे दीजिए तो ये लगभग आएगा एक दस्मलों पांच प्रतिसत यानि कौन सा सही भी सही होगा ठीक है अगला देखा जाएं जैचंद्र और जैभद्र ने क्रमसा 81 रुपया और 24 रुपया क्रमसा चार वर्स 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 के लिए सधारन ब्याज पर लगाया यदि सधारन ब्याज की कुल रासी प्रदत दरों का अनुपात नहीं दिया है तो जैचन द्वारा दिया गया ब्याज दर क्या है अल्या देखिए प्रदत दरों का अनुपात इसमें भी नहीं दिया है जब मुलधन को चार गुना समय को एक से एक बटा चार गुना तथा दर को साथ बटा दस गुना कर दिया जाए तो सधान भी आज कितना गुना हो जाएगा यानि कह रहा है कि मुलधन को चार गुना यानि P1 ऐसे हम लिख दें I1 अपान I2 बराबर R1 P1 P1 अपान P2 इंटू R1 अपान R2 इंटू T1 अपान T2 ठीक है अब कह रहा है I1 अपान I2 P1 अपान P2 मुलधन को चार गुना तो मुलधन को चार गुना यानि एक बटा चार ठीक है समय को एक सही एक बटा 4 गुना यानि समय जो है पांच बटा 4 गुना तो इसका मतलम यह हो जाएगा कि 4 बटा 5 और 10 को 7 बटा 10 गुना तो 10 आरवन आरटो थी यह 10 बटा 7 तो यह 4 से 4 कर जाएगा पांदून के 10 दो बटा 7 तो I2 बराबर हो जाएगा i1 गुड़े 7 बटा 2 यानि 7 बटा 2 गुना हो जाएगा तो कौन सा सही है ये 20 सही है clear है solve कर लिजिए यानि जैसे हमने यह लिखा है तो P2 के अस्थान पर ये लिखा जाएगा जो P2 है वहाँ पर लिखेंगे 4P1 R2 के जगा पर लिखेंगे कि 7 बटा 10 R1 और T2 के जगा पर लिखेंगे 5 बटा 4 T1 तो T1 T1 R1 R1 P1 P1 कट जाएगा तो यही आएगा पलट का ठीक है जैसा कह रहा था लग गया चली है तो अब हम लोग जो है कल से पढ़ेंगे चक्रविर्धी ब्याज compound interest ठीक इसी समय कल मुलाकात होगा तो चक्रविर्धी ब्याज हम लोग शुरू करेंगे तो पहले articles पढ़ेंगे और उसके साथ साथ numerical उससे किस किस तरह का पुष जाता है उस तरह कहा पढ़ेंगे जितना सधान ब्याज में articles पढ़ा है उससे और देके ही चक्रविर्धी ब्याज में articles पढ़ना है हम लोगों को तो पहले articles पढ़ेंगे उसके बाद हम लोगों ने मेरे का साल्प करेंगे चक्रविर्धी ब्याज करेंगे ठीक है तो कल मुलाकात होगी हम लोगों के बीच में और जैसा कि आप जान रहे हैं है कि हमारी live classes शुरू हो चुका है और जो है आपके दोस्तिया जितने भी हैं उनको जोड़ने का प्रियास करिए आप सबी लोग जितना जादे से जादे लोग जूटेंगे उतना ही और भी आनन्द आएगा पढ़ाने में मजा भी आएगा और यह लगेगा कि नहीं जादे से जादे लोग देख रहे हैं तो इसका मतलब है कि कुछ और अच्छा किया जाए और अच्छा तभी हो पाएगा जब आप लोग जो है अधिक से अधिक संख्या में देखेंगे और दिखाने का प्रियास करेंगे हम अपनी तरफ से प्रियास कर रहे हैं और अगर संख्या नहीं बढ़ेगा तो फिर ऐसा नहों कि कहीं हमें बंद करना पड़े तो आप लोग बढ़ाई संख्या जितना ज्यादे संख्या बढ़ाना चाहते हैं उतना बढ़ाई ताकि जो है क्लास ऐसे ही अनवरत चलता रहें ताकि न कोई दिक्कत हो आप घर पे बैठे ही आराम से प कुना इसी समें नामस्कार्ण